आज हम बात करते हैं Thompson Construction Algorithm के बारे में। इसका क्या यूज है? किसी भी regular expression को करस्पॉन्डिंग NFA में कन्वर्ट करने के लिए we use this algorithm. Actually Kleene's theorem का जो फर्स्ट पार्ट है वो ये कहता है कि अगर मेरे पास कोई भी regular expression एग्जिस्ट कर रहा है तो उसके करस्पॉन्डिंग एक NFA भी एग्जिस्ट करेगा, ठीक है। So regular expression to NFA conversion के लिए we use this algorithm. Actually मेरे पास जो Thompson algorithm है ये मुझे किसी भी regular expression को करस्पॉन्डिंग Epsilon NFA में कन्वर्ट करके देगा, ठीक है। और अगर मेरे पास Epsilon NFA आ गया है सो मैं क्या कर सकता हूं, उसको फिर NFA में कन्वर्ट कर सकता हूं by removing the epsilon transitions, और फिर इस NFA को मैं DFA में कन्वर्ट कर सकता हूं, या फिर चाहूं तो Epsilon NFA को डायरेक्टली DFA में कन्वर्ट कर सकता हूं। ये सारे मेथड्स हम लोगों ने अपने प्रीवियस वीडियोस में देखे थे, ठीक है। सो मेरे पास ये जो Thompson Construction Algorithm है इसके बेसिकली पांच रूल्स है, पांच केसेस हैं, ठीक है। उन केसेस को यूज करके, उन रूल्स को यूज करके हम किसी भी regular expression को उसके करस्पॉन्डिंग NFA में कन्वर्ट कर सकते हैं, ठीक है। सो हमारे पास ये जो रेगुलर Thompson algorithm है ये Epsilon NFA देगा, ठीक है। But by using our basic intuition या फिर बाय यूजिंग कॉमन प्रैक्टिसेस हम किसी भी regular expression को डायरेक्टली किसी भी NFA में, NFA means without epsilon NFA, ठीक है, उसमें डायरेक्टली कन्वर्ट कर सकते हैं। वो हम दोनों यहां पर करके दिखाएंगे आपको, ठीक है। सो सबसे पहला इसका जो, जो रूल है और जो केस है वो ये कहता है कि एम्प्टी या Epsilon अगर है उसके करस्पॉन्डिंग मैं NFA कैसे बनाऊं। उन्होंने कहा आप एक यहां से एक इनिशियल स्टेट लें, यहां पर इसको फाइनल स्टेट बनाएं और इस ट्रांजिशन को Epsilon से कंप्लीट करें। So this is the NFA with respect to epsilon. और इसके लिए अगर आपको NFA without Epsilon चाहिए, आप क्या करें, इनिशियल स्टेट को ही फाइनल स्टेट बना दें। ये मेरे पास NFA without Epsilon transition है, ये NFA with Epsilon transition है, ठीक है। अगर मेरे पास एक सिंबल है, केवल एक A है, ठीक है, सो मेरे पास A को मुझे एक्सेप्ट कराना है, सो मैं क्या करूं, मुझे पहले मैं Epsilon NFA बनाता हूं, मुझे ये एक A है, यहां से ये एक A का ट्रांजिशन है, आप एक स्टेट पहले बनाएं, एक स्टेट बाद में बनाएं, इस, इसको Epsilon से कनेक्ट करें, इसको भी Epsilon से कनेक्ट करें, ये इनिशियल बनाओ, इसको फाइनल बना दो, ठीक है। So this is the epsilon NFA with respect to A, ठीक है। इसके करस्पॉन्डिंग मैं डायरेक्टली NFA भी बना सकता हूं। मैं क्या कर सकता हूं, ये मेरे पास इनिशियल स्टेट है और ये मेरी फाइनल स्टेट, और इसको मैं A से कनेक्ट कर सकता हूं, और ये मेरी इनिशियल, ये मेरी फाइनल, ठीक है। सो ये NFA without Epsilon है, ये भी NFA without Epsilon है, ये NFA with Epsilon है, ठीक है। नेक्स्ट अब मुझे क्या करना है, मुझे बताना है union operation, union operation between two regular expression. So मैं कहता हूं ये मेरे पास एक regular expression हो सकता है, ये भी एक regular expression हो सकता है, ठीक है। बट यहां पर सिंप्लिसिटी के लिए मैंने क्या किया, केवल इंडिविजुअल सिंबल्स लिए हैं, ठीक है। अब मुझे, मैं क्या करूंगा, पहले ए के लिए बनाऊंगा, फिर बी के लिए बनाऊंगा, और फिर उन दोनों में यूनियन ऑपरेशन परफॉर्म करूंगा, ठीक है। सो ए के लिए मैं क्या कर सकता हूं, मैं चाहूं तो इसको भी यूज कर सकता हूं और चाहूं तो इसको भी यूज कर सकता हूं, ठीक है। मैं इसको यूज कर रहा हूं फॉर the simplicity, okay. आप चाहे तो इसको भी ले सकते हैं, उनको इशू नहीं है, बोथ आर करेक्ट. सो मैंने ए के, मुझे ए बनाना है, मैंने ए के लिए पहले यहां से यहां ये ए का ट्रांजिशन बनाया, फिर मुझे बी का भी बनाना है, मैंने बी का भी एक ट्रांजिशन बनाया यहां से यहां, ठीक है। अब इन दोनों में मुझे यूनियन करना है, तो यूनियन करने के लिए मैं क्या करूंगा, एक स्टेट बाद में बनाऊंगा, एक स्टेट पहले बनाऊंगा और इन दोनों को Epsilon से कनेक्ट कर दूंगा। यहां भी इसको भी Epsilon से कनेक्ट करूंगा, इसको भी Epsilon से कनेक्ट करूंगा। ये मेरी इनिशियल स्टेट और ये मेरी फाइनल स्टेट। सो ये इनिशियल स्टेट है, ये फाइनल स्टेट है। और इसी करस्पॉन्डिंग अगर आपको NFA चाहिए, डायरेक्ट NFA, आप क्या करें, यहां से ये एक इनिशियल स्टेट बनाएं, ये एक फाइनल स्टेट बनाएं, यहां से आप ए लेकर के जा सकते हैं, यहां से आप बी लेकर के जा सकते हैं, ठीक है। So this is the NFA without epsilon. अब आपको क्या करना है, कंकैटिनेशन ऑपरेशन परफॉर्म करना है बिटवीन, अगेन ये दो अलग-अलग regular expression हो सकते हैं मेरे पास, ठीक है। सो मैं क्या कर सकता हूँ यार, ये जो हम NFA without epsilon बना रहे हैं, ये आप थोड़ा बहुत प्रैक्टिस करेंगे, दो चार NFA बनाएंगे तो आप बना सकते हैं डायरेक्टली, उसमें कोई इशू नहीं है, ठीक है। और इन स्टेट्स के हमने नाम नहीं दिए, आप चाहे तो इन स्टेट्स के नाम दे सकते हैं, 1 2 3 4 5 कुछ भी स्टेट्स के नाम दे सकते हैं, या फिर लाइक S one S two S three या फिर Q one Q two Q three, आप कुछ भी इन स्टेट्स के नाम दे सकते हैं। मैंने यहाँ पे ब्लैंक रखे हैं, ठीक है। चले कंकैटिनेशन करना है, पहले मैं ए के लिए बनाऊंगा, फिर बी के लिए बनाऊंगा और फिर उन दोनों में कंकैटिनेशन परफॉर्म करूंगा। सो मैं क्या करूंगा, यहां पर ए के लिए, अगेन मैं ए के लिए, तुम चाहो तो इसको यूज करो, चाहो तो इसको यूज करो, मैंने इसमें इसको यूज कर रहा हूं फॉर the simplicity. मैंने ए के लिए बनाया, पहले मैंने ए का ये एक मूव लिया, ये ए का एक ट्रांजिशन है, फिर मैंने बी का एक ट्रांजिशन लिया, ये भी एक बी का ट्रांजिशन है। अब इन दोनों को कंकैटिनेट करना है, कंकैटिनेशन करूंगा मैं Epsilon से, और ये मेरी फाइनल स्टेट हो जाएगी और ये मेरी इनिशियल स्टेट, ठीक है। So this is the NFA with epsilon transition. अगर मुझे चाहिए कि डायरेक्टली मैं इसका NFA बना लूं, हाँ जी बना सकते हैं। ये मेरे पास ए लिया, मैं यहाँ पहुंचा, उसके बाद मुझे बी मिला, फिर मैं यहाँ पर पहुंचा, इसको फाइनल स्टेट बना दिया। और यहाँ पर मैंने क्या किया इसके केस में, this is the NFA without epsilon. ये मैंने ऊपर ब्लैक कलर से बनाया है, ये यहाँ पर ये मैंने इसको ब्लू से बना दिया। So this is this one is okay. यहाँ पर मैंने क्या किया, इसमें इस दोनों स्टेट्स को, इसकी फाइनल इसकी इनिशियल, दोनों को मर्ज कर दिया, ठीक है। चलें नेक्स्ट, अब मुझे क्लीन स्टार ऑपरेशन करना है। तो क्लीन स्टार ऑपरेशन में अगेन आप क्या करेंगे, पहले ए के लिए बनाएंगे। आपने ए के लिए ये एक ट्रांजिशन बनाया, आपने ए बनाया, ठीक है। अब आप क्या करेंगे, एक स्टेट पहले लगाएंगे, एक स्टेट इसके बाद लगाएंगे, दोनों को Epsilon से कनेक्ट करेंगे। ये Epsilon से कनेक्ट किया, इसके बाद आप यहां से यहां ये एक Epsilon मूव लगाएंगे, ठीक है। अगेन क्योंकि Epsilon इसलिए लगाया था क्योंकि अभी तक ये केवल ए ही कर रहा था, लेकिन इस Epsilon के लगाते ही ये मल्टीपल टाइम्स ए, ये एक लूप स्टेट में चला जाएगा, क्योंकि और ए स्टार है तो हमारे पास मल्टीपल एज पॉसिबल है, ठीक है। बट अभी भी इसको इनिशियल बनाओ, इसको फाइनल बनाओ, ये ए एक सिंगल ए या मोर देन ए तो एक्सेप्ट कर रहा है, ये ओनली Epsilon एक्सेप्ट नहीं कर रहा है। सो इसके लिए मैं क्या करूं, मैंने Epsilon लगाया डायरेक्टली, now it can accept. और इसके करस्पॉन्डिंग अगर आपको NFA चाहिए डायरेक्ट, तो आप क्या कर सकते हैं, आप एक इनिशियल स्टेट लें, इसी को फाइनल बना दें और इस पे एक सेल्फ लूप बना दें एक का, ठीक है। So this is the NFA without epsilon, ये NFA विद Epsilon है, ठीक है। thompson हमें Epsilon NFA देता है, ठीक है। चले, बट हम डायरेक्टली उससे NFA भी कंस्ट्रक्ट कर सकते हैं। अब ए स्टार बी, अब मेरे पास ये, ये पांचों रूल कंप्लीट हो गए हैं। अब मुझे कुछ एग्जांपल्स हैं जहां पर मैं इन regular expression से with the help of these rules मैं इन regular expression का NFA बनाऊंगा, ठीक है। A star B step wise चलेंगे, पहले ए का बनाएंगे, फिर उस पर स्टार लगाएंगे, फिर बी बनाएंगे और फिर से कंकेटिनेशन करेंगे, ठीक है। पहले ए बना लेते हैं, ए में ए का स्टार मैंने ये बनाया हुआ है, सो सिम बिल्कुल एज इट इज। सो यहाँ से ये मैं एक स्टेट लूंगा, ये मेरे पास यहाँ पर ए है, यहाँ से यहाँ ये Epsilon ट्रांजिशन आएगा, एक स्टेट पहले लगेगी, एक स्टेट बाद में लगेगी, यहाँ पर ये Epsilon है, यहाँ से यहाँ ये Epsilon ट्रांजिशन जाएगा और ये इनिशियल स्टेट बनेगी, ठीक है। अब मुझे ए स्टार तो रेडी हो गया मेरे पास, ये यूनिट क्या है, ए स्टार। अब मुझे क्या बनाना है, बी, ओनली बी। आप बी के लिए आप क्या करें, यहाँ से यहाँ ट्रांजिशन लगाएं। अब इन दोनों में कंकेटिनेशन होना है, आप इसमें Epsilon से कंकेटिनेट कर दें और इसको फाइनल बना दें। फाइनल क्योंकि इसके बाद तो कुछ मिलने वाला है नहीं मुझे बी के बाद तो एक्सप्रेशन में, ठीक है, that's why this is final. आपको इसका NFA बनाना है डायरेक्टली, हाँ आप बना सकते हैं। आप क्या करें, इनिशियल स्टेट लें, इस पे आपको ए मल्टीपल टाइम्स चाहिए, ए का लूप, सो ये आपने ए का लूप लिया, फिर आपको बी चाहिए, आपको बी मिला और आपने इसको फाइनल स्टेट बना दिया, ठीक है। सिमिलरली हम इस, इसको बनाते हैं ए प्लस बी, ठीक है। ए प्लस बी के लिए हमने ए प्लस बी बनाया हुआ, आप चाहे तो इसको यूज करें, चाहे तो इसको यूज करें, मैं इसको यूज कर रहा हूं फॉर द सिंप्लिसिटी। सो मैंने क्या किया, ए प्लस बी बनाता हूं पहले। पहले हमने ये हमारे पास एक स्टेट है, ये एक स्टेट है, यहां से यहां लेकर मैं ए जा रहा हूं, यहां से यहां लेकर के मैं बी जा रहा हूं, ठीक है। अब ये मेरे पास ये एक्सप्रेशन रेडी हो गया। अब इसके ऊपर स्टार लगाना है, तो क्या करूं मैं, एक स्टेट पहले बनाऊं, एक स्टेट बाद में बनाऊं, ठीक है। इन दोनों को Epsilon से कनेक्ट कर दूं, इसको भी Epsilon से कनेक्ट कर दूं, ठीक है। अब एक ट्रांजिशन लूंगा यहां से यहां Epsilon का, और एक ट्रांजिशन लूंगा यहां से यहां Epsilon का। ये इनिशियल स्टेट, ये final state, A plus B का होल स्टार रेडी, ठीक है। अगर आपको इसका डायरेक्ट NFA चाहिए, आप क्या करें, ए प्लस बी का दिस इज लाइक, आप चाहे तो एक ए का लूप बनाएं, एक बी का लूप बना लें, जैसे हमने यहां पर किया था, या फिर आप चाहे तो इस एक इसी को ए कोमा बी कर सकते हैं, आपको आप इसको ऐसे कर सकते हैं, ठीक है। सो नेक्स्ट चले यहाँ पर जरा देखें, हम थोड़ी सी प्रैक्टिस करेंगे तो ये हम थोड़ा कंफर्टेबल हो जाएंगे, तो हम इजीली बना सकते हैं इसको। A star B A B का होल स्टार, ठीक है। अगेन फिर से स्टेप वाइज चलेंगे, पहले ए स्टार बनाऊंगा, फिर बी के साथ कंकेटिनेट करूंगा, फिर ए बी बनाऊंगा, फिर उसके साथ कंकेटिनेट करूंगा। पहले ए स्टार रेडी करते हैं। ए स्टार, ए स्टार मेरे पास यहां पर ये है, मैं इसी को यूज कर लेता हूं, ठीक है। ए स्टार मेरे पास यहां पर है, ये हमने बनाया था ए स्टार, सो मैं इसी को यूज कर रहा हूं, ओके। तो यहां पर मेरे पास ए स्टार है, यहां पर ये ए स्टार है, ये यूनिट मेरे पास रेडी है। अब मुझे बी बनाना है, मैंने क्या किया, बी बनाया। मैंने बी के लिए मैं यहां से यहां मैंने अपना एक मूव लगाया, ये है बी।
अब इन दोनों को कंकेटिनेट करना है तो मैंने इन दोनों को Epsilon से कंकेटिनेट कर दिया और ये मेरी फाइनल स्टेट नहीं रहेगी यहाँ पर, क्योंकि अभी आगे भी मुझे सिंबल से स्ट्रिंग मिल सकता है। तो ये मेरे पास यहाँ से यहाँ ए स्टार हो गया, ये मेरे पास कंकेटिनेट हो गया विद बी। अब मुझे क्या करना है, ए बी का स्टार, पह-, तो पहले तो मुझे ए बी रेडी करना पड़ेगा और फिर उस पर स्टार लगाऊँगा मैं। तो पह-, ए बी में भी पहले ए बनाऊँगा फिर बी बनाऊँगा, ठीक है। ए बी के लिए आप चाहे तो इसको यूज कर लें, चाहे तो इसको यूज कर लें, ठीक है। मैं इसको यूज कर रहा हूं फॉर द सिंप्लिसिटी। मैंने क्या किया, एक ए लिया यहां से यहां, ये मुझे ए मिला, फिर मुझे एक बी मिला, मुझे यहां से यहां बी मिला, ठीक है। अब मुझे इसमें क्या करना है, स्टार लगाना है। तो एक स्टेट आप पहले लगाएँ यहां पर, एक स्टेट आप यहां पर बाद में लगाएँ और इन दोनों को Epsilon से कनेक्ट कर दें, इसको भी Epsilon से कनेक्ट कर दें और यहां से यहां एक Epsilon का ट्रांजिशन लगाएँगे, एक ट्रांजिशन यहां से यहां Epsilon का लगाएँगे। ये ए बी का स्टार रेडी हो गया। और इसको कंकेटिनेट करना है इस पूरी यूनिट के साथ, Epsilon से लेकर के आप कंकेटिनेट कर दें और इसको फाइनल बना दें, क्योंकि इसके बाद कुछ Expression में मुझे नहीं मिलेगा और ये इनिशियल स्टेट है। सो ये यहां से लेकर यहां तक ये पूरा इस Expression का मेरे पास Epsilon NFA है। आपको इसका डायरेक्ट NFA बनाना है, आप बना सकते हैं, इसको डायरेक्टली NFA बना सकते हैं आप इसका। आप क्या कर सकते हैं, आप एक ये इनिशियल स्टेट लें, आप यहाँ पर इनिशियल स्टेट आपको ए स्टार मिलेगा, इस पे आपने ए का लूप लिया, उसके बाद आपको बी चाहिए, आप बी लेकर के इस स्टेट पर गए। अब इस स्टेट पर क्या चाहिए आपको, ए बी का लूप चाहिए। ए बी के लूप के लिए आप इसको ए बी का लूप लगा सकते हैं, बट ए बी हमारे पास इंडिविजुअल सिंबल नहीं है, तो मैं क्या कर सकता हूँ, इसको फिर से मैं इसको ब्रेक कर सकता हूँ। कैसे, इसी लूप को, लूप वही है मैंने, बट ये लूप अब एक स्टेट से होकर के आ रहा है, ऐसे ऐसे ए मिलेगा, फिर ये बी मिलेगा, ये फाइनल स्टेट बन जाएगी, ठीक है। चले अब इस, इसको करते हैं। This is A plus B का स्टार, ए ए बी बी। तो यहाँ पर ये एक यूनिट है, ये एक यूनिट या Expression मान के चले आप, और ये एक Expression है और इनका कंकेटिनेशन है मेरे पास, ठीक है। सो मैं क्या कर सकता हूं, ये मैं थोड़ा रफ करता हूं। सो यस, यहां पर ये जो Expression है, मुझे पहले क्या करना है, इसमें a प्लस बी का स्टार रेडी करना है। A प्लस बी का स्टार ये ऑलरेडी मैंने बनाया था अभी यहाँ पर, a प्लस बी स्टार, फिर ए ए बी बी बनाऊँगा और उसको कंकेटिनेट करूँगा इस यूनिट के साथ। तो ये तो यहाँ से यहाँ मेरे पास एक रेडी हो गया है ए प्लस बी स्टार, ठीक है। अब ए ए बी बी आपको बनाना है। देखो ए ए के लिए आप चाहे तो अगेन पहले ए बनाए फिर दूसरा ए ले, बीच में Epsilon लेकर के उसको कंकेटिनेट कर सकते हैं, या फिर ए ए बी बी आप इसको ऐसे भी बना सकते हैं, ठीक है। सो मैंने क्या किया, अब मैंने क्या किया, ए ए बी बी। सो मेरे पास यहाँ पर ये एक ए है, मुझे ए मिला, मैं यहाँ पर गया, फिर से मुझे एक ए मिला, मैं यहाँ पर आया। उसके बाद सिमिलरली मैं बी का लूँगा, this is ये मैंने एक बी मिला, मैं यहाँ आया, फिर से मुझे बी मिला, मैं यहाँ पर आया, ठीक है। अब इसके बाद इन दोनों का यूनियन होना है, सो यूनियन होने के लिए मैं क्या करूंगा, एक स्टेट यहां पर लगाऊंगा और इसको दोनों से को Epsilon से कंकैटिनेट कर दूंगा, सॉरी यूनियन कर दूंगा। सो ये यही प्रोसेस था हमारा। अब इन दोनों कंकैटिनेशन करना है तो कंकैटिनेशन के लिए ये फाइनल स्टेट नहीं रहेगी अब, क्योंकि only A B star operation नहीं है, सॉरी Expression नहीं है, पूरा Expression है। उसके बाद भी ए बी स्टार के बाद भी मुझे पॉसिबिलिटी ऑफ स्ट्रिंग्स मिलने की है। सो मैं इसको यहां से इसको भी हटा देता हूं। यहां पर क्या है, तो ये, ये ए प्लस बी स्टार का होगा होल स्टार, ये A A plus B B, इन दोनों कंकैटिनेशन होना है, इसको आप Epsilon से कंकैटिनेट कर दें, ठीक है। अब ये यूनिट यहां से यहां तक की ये इतनी रेडी हो गई है। अब आपको क्या चाहिए, ए प्लस बी का स्टार, उसको कंकैटिनेट करना है इसके साथ। ए प्लस बी का स्टार मेरे पास ये है, ये मेरे पास क्या था, ए प्लस बी का स्टार था, सेम आप रिपीट कर सकते हैं। सो ए प्लस बी का स्टार मेरे पास है यहां पर, ये है, ये ए है, सेम Expression है जो मेरे पास यहाँ पर ए प्लस बी है। सो यस, ए प्लस बी का स्टार है, ये Epsilon से कनेक्ट करें, इसको भी आप Epsilon से कनेक्ट करें, और यहां से यहां एक Epsilon का मूव लें, यहां से यहां एक Epsilon का मूव लें, ठीक है। अब ये ए प्लस बी का होल स्टार है और ये पूरी यूनिट है, इन दोनों में कंकैटिनेशन होना है, तो आप इसको Epsilon से कंकैटिनेट कर दें और इसको फाइनल स्टेट बना दें, क्योंकि इसके बाद तो मुझे कुछ मिलेगा नहीं। So this is the epsilon NFA for this expression, ठीक है। अब इसके लिए आपको डायरेक्ट NFA चाहिए, यस आप बना सकते हैं। मेरे पास ये एक इनिशियल स्टेट है मेरे पास, इस पे मुझे क्या मिलेगा, ए प्लस बी का star. So A plus B का स्टार हमने कैसे बनाया था, ए प्लस बी का स्टार के लिए हमने जो डायरेक्ट NFA बनाया था that was like this one. मुझे इनिशियल को फाइनल बनाया और ए कोमा बी ये हमने बनाया था। सो, मुझे ए प्लस बी का स्टार चाहिए, तो मैंने क्या किया, ए कोमा बी फाइनल इसलिए बनाया क्योंकि अभी आगे भी Expression होगा। इसके बाद मुझे क्या क्या मिल सकता है, A A plus B B, या तो ए ए मिलेगा या बी बी मिलेगा। तो मैं क्या करूं, पहले ए लेकर के जाऊं इसी स्टेट पर, और चाहूं तो बी लेकर के भी जा सकता हूं। नहीं, ये सेम स्टेट पर नहीं जाएगा, फिर वो बी ए भी ले लेगा। मुझे क्या करना है, यहां से फिर ये बी मिलेगा, मैं यहां गया, फिर से मैं यहां गया, ठीक है। इसके बाद अब मुझे चाहिए, क्या चाहिए, ए प्लस बी का star again, so A plus B का स्टार, ए प्लस बी का स्टार, इसी को फाइनल बना दो क्योंकि इसके बाद तो कोई Expression मुझे मिलेगा नहीं। So this is the NFA with respect to this expression. अब मुझे इसके लिए बनाना है, तो इसके लिए मैं थोड़ी रफ करता हूं। देखो स्टेप वाइज चलेंगे, एक एक यूनिट्स को, सिंबल्स को इंडिविजुअली लेके चलेंगे तो इजीली बन जाएगा, ठीक है। चलिए जरा ए स्टार बी अगेन, अब मुझे पहले मैं ए स्टार के लिए बनाऊंगा, फिर मैं बी के लिए बनाऊंगा, फिर ए के लिए बनाऊंगा, फिर ए प्लस बी का स्टार बनाऊंगा, फिर ए लूंगा, ठीक है। चले पहले ए स्टार बनाते हैं। ए स्टार के लिए मुझे क्या है, यहां से पहले मैं ए लूंगा, ये मेरे पास ए है, एक स्टेट बाद में, एक स्टेट पहले, एप्सिलॉन, ये भी एप्सिलॉन, ये हमने यहीं पे ए स्टार बनाया था, ये जो अपने आप में यूनिट है, ये ए, ए स्टार की यूनिट है, ठीक है। यहाँ से ये मुझे एप्सिलॉन आएगा, यहाँ से यहाँ ये एप्सिलॉन जाएगा और ये इनिशियल स्टेट हो जाएगी मेरी। तो ये मेरे पास क्या रेडी हो गया, ए स्टार। आपको बी चाहिए, बी के लिए आपको ये आपने बी ले लिया, इसको आपको कंकेटिनेट करना है इन दोनों को, दोनों को एप्सिलॉन से कंकेटिनेट कर लिया। फिर से आपको क्या चाहिए, ए चाहिए, ओनली, ओनली ए लें आप, ये आपने ए लिया, कंकेटिनेट कर लिया एप्सिलॉन से। फिर आपको क्या चाहिए, ए प्लस बी का स्टार, ए प्लस बी का स्टार, ए प्लस बी के स्टार के लिए हमने क्या करना है, यहां से ये एक ए है, ये बी जा सकता है हमारे पास, ये एप्सिलॉन आएगा यहाँ पर, ये एप्सिलॉन आएगा, ये एप्सिलॉन, ये हमने अभी प्रीवियस क्वेश्चन में बनाया था, ठीक है, सेम ए प्लस बी का स्टार। सो यहाँ से ये एप्सिलॉन लेंगे हम और ये हम ये एप्सिलॉन सिर्फ कंकेटिनेशन के लिए इसको हटा देते हैं पहले, और ये एक ट्रांजिशन जाएगा यहाँ से यहाँ। अब क्या होगा इसमें, अब क्योंकि इस यूनिट का इसके साथ कंकेटिनेशन है, सो एप्सिलॉन, ठीक है। अब यहां तक ये पूरी यूनिट रेडी हो गई। आपको बी चाहिए, आप एक ये बी लें यहां से और ये या तो अलग से ले लो या फिर डायरेक्टली आप बना सकते हैं, उसमें कोई इशू नहीं है। यहां से आप एक ये बी लें, इसको कंकेटिनेट कर दें एप्सिलॉन के साथ और इसको फाइनल बना दें, क्योंकि इस बी के बाद तो कुछ मिलेगा नहीं मुझे, ठीक है। सो इसके corresponding this is the epsilon NFA। अगर आपको इसका डायरेक्ट NFA बनाना है आप बना सकते हैं। हमें पहले ए स्टार बी चाहिए, सबसे पहले हम इनिशियल स्टेट पर गए, यहाँ पर मुझे ए स्टार ए का लूप, उसके बाद आपको बी चाहिए, आपको बी मिलेगा, आप यहाँ पर गए। फिर आपको ए चाहिए, फिर आपको ए ट्रांजिशन लेकर के आप नेक्स्ट स्टेट पर गए। फिर आपको क्या करेंगे, करेंगे आप ए प्लस बी का स्टार, ए प्लस बी का star means A comma B. Next आपको क्या चाहिए, बी, इसके बाद आपको बी मिलेगा और ये फाइनल स्टेट, क्योंकि इसके बाद कुछ भी नहीं एक्सप्रेशन में। सो आप इन स्टेट्स के नाम दे सकते हैं S one, S two, S three, जो भी आपको अच्छा लगे, ठीक है। So this is the NFA with respect to this one. So likewise हम, हम सभी regular expression करस्पॉन्डिंग हम Epsilon NFA और NFA जनरेट कर सकते हैं। With the help of Thompson's rule we can go for epsilon NFA and by direct we can go for NFA। Okay, video अगर पसंद आई है तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें और शेयर करें। Thank you.